हेलो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं हूं माही और स्वागत करता हूं सभी प्यारे साथियों का, नौजवानों का Ab JeeTenge पर। जो भी पहली बार चैनल पर आ रहा है, रिक्वेस्ट करता हूं कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, जिससे आगे आने वाली कोई भी इंफॉर्मेशन है, जैसे टीयर 1 की मेरिट लिस्ट लगेगी, रिजल्ट आएगा दोस्तों, या Normalisation कैसे होता है ये तो मैं अभी बता दूंगा आपको। बाकी जिस बच्चे को Normalisation का फुल वीडियो देखना है कि Normalisation मिलता कैसे, हमारी समझ में ही आज तक नहीं आया, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इधर आई बटन पर भी आपको लिंक मिलेगा, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए बात करता हूं दोस्तों SSC cpo की। आप जानते हैं 2023 यानी पेपर संपन्न हो चुका है, आंसर की जारी हो चुकी है, ऐसा मेरा मानना है, विश्वास है कि आप सभी ने अपने आंसर की देख ली होगी, अपने नंबर मिला लिए होंगे। अब एक ही उत्सुकता होगी और वो ईगरनेस क्या है कि cut off कितनी जा सकती है। cut off का वीडियो मैं बना चुका हूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पर आपको इसका दोस्तों डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर cut off जरूर अपनी देख लेना। चलिए, कुछ बच्चे पिछली बार कह रहे थे सर मेरा बहुत हार्ड पेपर था सर, इतना इजी नहीं है। वहीं कुछ बच्चों के कमेंट नीचे ये भी आए कि भाई साहब इतना भी इजी नहीं था कि मतलब बिल्कुल ही cut off नीचे चली जाएगी। तो सभी प्यारे साथियों का, दिलदारों का जवाब देते हुए एक चीज बता देता हूं कि Normalisation कैसे हो सकता है, किसको फायदा हो सकता है, किसको नुकसान हो सकता है। Let's see this thing. एक बात देखिए दोस्तों, फायदा नुकसान तो होगा अगर Normalisation है तो, और Normalisation होता कैसे है इसके लिए आपको वो वीडियो देखना पड़ेगा। ध्यान रखना, लाखों बच्चों ने वो वीडियो देखा है, आप भी उसको देख सकते हैं। कौन सी शिफ्ट हार्ड थी ये बताऊंगा और कौन सी आसान थी ये भी आपको बताने जा रहा हूं। चलिए बात कर लेते हैं बिना किसी विलंब के, देखते हैं कौन सी शिफ्ट हार्ड है। देखिए दोस्तों, आपको बताऊं 3 तारीख को शिफ्ट 1 इजीएस्ट शिफ्ट है। इजीएस्ट मतलब कोई नॉर्मल बच्चा भी गया है मेरे प्यारे दोस्तों तो उसने भी 115 प्लस यानी लगभग 115 से ऊपर का ही स्कोर किया है। उसमें एवरेज मार्क्स 117 से 119 के बीच में है, ध्यान रखना। मतलब वो शिफ्ट इजी है भाई, इसका मतलब उसमें प्रश्न इजी थे तो हर बच्चे ने ही करे होंगे। अगर ऐसा नहीं है कि जो टफ प्रश्न करता है उसी को Normalisation अच्छा मिलता है। ध्यान रखना दोस्तों, जो जो सरल प्रश्नों को गलत कर देता है Normalisation में उसका भी नुकसान हो जाता है, ध्यान रखना। उस रेशियो पर आपको फिर नंबर नहीं मिल पाते। तो इजी शिफ्ट में हमेशा कोशिश करिए कि जिस क्वेश्चन को सब कर रहे हैं वो आपका कम से कम गलत ना हो। यहां देखिए, तो मैं आपको बता रहा हूं जो 3 तारीख की शिफ्ट थी उसमें दोस्तों शिफ्ट 1 क्या इजी शिफ्ट थी। अगर बात करूं 2 शिफ्ट की तो 2 शिफ्ट वहां पर क्या था, ध्यान रखना थोड़ी सी हार्ड शिफ्ट थी, 2 शिफ्ट। 5 तारीख की जो शिफ्ट है दोस्तों वो शिफ्ट भी हार्ड में है, यानी यहां पर जो बच्चा अच्छा पढ़ा लिखा था उसने भी 109 के लगभग एवरेज मार्क्स निकाले हैं, मतलब ये शिफ्ट में थोड़ा लेवल था, ध्यान रखना क्या क्वेश्चंस का। अब जब पूरा ये एनालिसिस किया गया, आप इतना जानते होंगे दोस्तों 16 गुना यानी 27,000 लगभग मेल कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे और दोस्तों 2700 के लगभग क्या पास होंगे, फीमेल कैंडिडेट पास होंगे। तो यहां से आपको एक मोटा मोटी आइडिया लग जाएगा कि whether I should prepare for physical और नॉट, मुझे करना चाहिए कि नहीं। प्लीज इस पर थोड़ा ध्यान देना, क्योंकि जिसको यह लगता हो कि I am entirely out of the competition, मैं बिल्कुल ही बाहर हूं, तो immediately move yourself to the Delhi police exam और दोस्तों other exams which are running on, जो चल रहे हैं उसमें आप मूव कर जाइए। अब एक चीज और बता देता हूं आपको, जो आपको जाननी चाहिए। देखिए दोस्तों, पूरे डेटा को अगर मैं निकाल लेता हूं, चाहे वो आपका रैंक आईक्यू का हो, चाहे वो आपका पोल का डेटा हो, चाहे दोस्तों बच्चों ने जो कमेंट किए हैं उसका डेटा हो, उनके अनुसार आपको इतना बता सकता हूं कि 130 वाले जो बंदे हैं, मतलब 130 प्लस या 130 मार्क्स जिनके आए हैं, लगभग 9000 के लगभग बंदे हैं। लेकिन Normalisation क्या करेगा, इसको इसको उलट पुलट करेगा दोस्तों, ध्यान रखना। ये रॉ मार्क्स की मैं बात कर रहा हूं, रॉ मार्क्स। अब अगर मैं मिनिमम की बात करूं तो 15,000 बच्चे ऐसे हैं दोस्तों जो घूम रहे हैं 130 से 100 के बीच में। कितने में? 130 से 100 के बीच में 15,000 बच्चे घूम रहे हैं। कुछ बच्चे हैं 8 से 9,000 जो 130 या उससे ऊपर हैं। तो इनमें क्या होगा, आपस में अब इंटरमिक्सिंग होगी due to the normalisation process, और फिर एक फाइनल cut off बनेगी। तो जो cut off मैंने आपको पिछले वीडियो में बनाई है, जो आपको इस वीडियो के लास्ट में दिखेगी दोस्तों, उसको जरूर 100% देख लेना मेरे प्यारे साथियों। वो cut off उतनी ही जानी है, यानी बहुत ज्यादा कम नहीं जाएगी और इतनी हाई भी नहीं जाएगी कि आप कहें कि 145 चली जाएगी, नहीं जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है। पिछली बार के जो रिजल्ट थे, जो दोस्तों cut off थी, उससे कंपेयर करके भी मैंने बताया था, तो आप टेंशन मत लीजिए। जो cut off मैंने बताई है वो बिल्कुल डिसेंट बताइए, एकदम एनालिसिस के साथ बताइए। मुझे लगता है मैं जो बताना चाह रहा था आप सभी प्यारे साथी उस बात को समझ चुके होंगे। फिर मिलता हूं आपसे एक और बेहतरीन किसी इंफॉर्मेशन के साथ, क्योंकि दोस्तों रिजल्ट आपका आने वाला है। जय हिंद, वंदे मातरम, गॉड ब्लेस यू मेरे प्यारे साथियों।